Hello and welcome friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, एक ऐसे Excel के function की जो Excel में होता नहीं है, हम खुद बनाएंगे उसे, यानि कि यहां से मैं new file choose करता हूँ, और यहां से create पे click करता हूँ, इसको थोड़ा zoom करता हूँ, ठाकि आपको ठीक से दिखाए पड़े, अब यहां पर एक function बनाने वाले हैं, जो हमें क्या करेगा, इस number को text में convert करके अपने आप दे देगा, जी यहां ऐसा हो सकता है, Excel में कैसे होगा, आइए देखते हैं, तो सबसे पहले क्या करना है, अगर आप keyboard यूज करना है, तो alt के साथ F11 प्रेस कर दीजे, अदर्वाज laptop का keyboard यूज कर कर देना है click, तो यहां पर visual basic का यह page open हो जाएगा, अब यहां पर क्या करना है, वो code जो हमने लिखना था, उसको मैं यहां पर लाके रख देता हूँ, paste कर देता हूँ, यह code कहां से मिला, और आपको कहां से मिलेगा, आप ही बताता हूँ आपको, इसके बाद आपको क्या कर करना है, इसके बाद इसको save करना है, तो यह save का button है, यहां पर click कर देता हूँ, और आपको इसको save करना है excel macro enabled workbook में, और किसी format में आप इसे save नहीं करेंगे, इसी format में मैं इसे save कर देता हूँ, और एक नाम दे देता हूँ, file 1, file 1 के नाम से इसे save कर देता हूँ, यह कर दिय आमने save हमारा काम हो गया अब चलते हैं कहां अपने excel फाइल पे चलते हैं ठीक है यह हमारी excel फाइल है अब is equal to spell number देखते हैं spell number है या नहीं तो यहां पर देख सकते हैं अब spell number show हो रहा है ठीक है आप इसे कोई और भी नाम देना चाहा है तो दे सकते हैं macro code में ठीक है हमने spell number दिया है अच्छा है तो कोई और भी नाम दे सकते हैं यहां पर इसको selection मिलीजिए और इसको career close करने के बाद enter टेस कीजिए अब यह देखिए जादू यहां पर rupees 57,578 only तो यह देख सकते हैं इंग्लिश में conversion होकी यानि text आ चुका है अब मालीजिए यहां 67 लिखता हूँ और यहां पर formula अगर लगाते हैं यह फिर यह जो formula है इसको track करके नीचे लाते हैं तो यहां पर देख सकते हैं rupees 67 only अगर मालीजिए यहां पर कुछ और लिखता हूँ और यहां पर इसको रख करके और यहां control डी प्रेस करता हूँ तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर rupees 789 only तो यह इस तरह से काम करेगा formula अब यह code कहां से आएगा इस code का जो पुरा का पुरा code है इसको मैं description में दे देता हूँ ठीक है हमारे वीडियो के description में आप चले जाएए और वहां से इस code को कर लीजिएगा copy ठीक है आपका काम हो ज अडियो